ठीक है, ये क्वेश्चन करते हैं। देखो इसमें क्या है, इस क्वेश्चन में एक रिड्यूसिबल टेबल दिया हुआ है, आप नोटिस करना ये वाला टेबल रिड्यूसिबल है जिसका डायमेंशन ज्यादा होता है, रिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशन है, और ये सब I R है, इरिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशन है, और हमको रिड्यूसिबल को रिड्यूसिबल में रिड्यूस करना है। तो फॉर्मूला आपको पहले बताया था, number of any I R is equal to one by H और समेशन एक्स आई वाई आई और जेड आई, ठीक है। और यहाँ पे because ये फोर क्लासेस हैं तो आप फॉर्मूला फोर स्टेप तक लिखेंगे। तो फॉर्मूला बेसिकली क्या लिखेंगे, वन बाई ऑर्डर, ऑर्डर कितना है, इन कोफिशिएंट का sum one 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 four हो जाएगा, वन बाई फोर, और ऐसे चार टर्म लिखेंगे हम, means X one Y one Z one plus X two Y two Z two plus X three Y three Z three और plus X four Y four और जेड फोर, ठीक है। तो ये रिडक्शन फॉर्मूले को हम ऐसे लिखना सीखेंगे, ठीक है ना। ये जो फॉर्मूला लिखा हुआ है किसी भी I R के लिए, तो डिपेंड करता है किसी पॉइंट ग्रुप में जितनी क्लास होती है आपको उतने टर्म तक लिखना होता है। फिर क्या देखो, एक्स कहाँ से आता है, आपको पहले बताया था एक्स कहाँ से आता है। एक्स क्या होते हैं, करेक्टर्स होते हैं रिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशन के। तो ये एक्चुअली एक्स वन, ये एक्स टू, ये एक्स थ्री और ये एक्स फोर है। रिड्यूसिबल से आता है एक्स। वाई कहाँ से आता है, I R से आता है। जब आप ए वन की कैलकुलेशन करोगे तो इसके सामने के जो भी कैरेक्टर्स हैं ये actually Y one, Y two, Y three और वाई फोर है, ठीक है। और जेड कहाँ से लिखा था हमने, जो ये कोफिशिएंट्स होते हैं इन कोफिशिएंट को हम actually Z one, Z two, Z three और जेड फोर बोलते हैं, ठीक है। These are called Z characters. अब बस यहाँ पर फॉर्मूला अप्लाई कर देते हैं, करो अप्लाई, एक बार ट्राई करो आप ए वन के लिए, ठीक है। तो देखो ए वन की कैलकुलेशन मैं आपको यहाँ पर करके दिखाता हूँ, कैलकुलेशन ऑफ ए वन या नंबर ऑफ ए वन, ठीक है। तो वन बाई ऑर्डर देखो कितना है, फोर। अब इनका मल्टीप्लाई डायरेक्ट ही करेंगे आप, X one Y one Z one, eight हो गया। फिर X two Y two Z two minus two हो जाएगा, X three Y three Z three minus six हो जाएगा, X four Y four Z four plus का फोर हो जाएगा, ठीक है। अब कैलकुलेशन कर लो, एट कैंसिल आउट हो गया, फोर बाई फोर में ये वन आ रहा है। करो आप भी ट्राई ऐसे, ठीक है। अब सेम टाइप से आप कैलकुलेशन किस पर, ए टू के लिए करेंगे, ए टू की कैलकुलेशन। तो देखो ऑर्डर तो सेम है, अब बस ना आप बेसिक फॉर्मूला भी लगा सकते हैं, पर फिर भी ना कुछ रीजनिंग टाइप से देखो, शॉर्टकट टाइप से देखो। ए वन ए टू में एक्स की वैल्यूज का कोई चेंज नहीं है, जेड की वैल्यूज का कोई चेंज नहीं है, चेंज किसका, वाई की वैल्यूज का है। तो वाई के फर्स्ट टू कैरेक्टर सेम है, बस लास्ट वाले दो कैरेक्टर के साइन माइनस हो गया है। तो आप इसी कैलकुलेशन में लास्ट वाले दो डिजिट के साइन चेंज कर दो, बहुत easy calculation. Eight minus two, ये प्लस कर दो माइनस की जगह और ये माइनस कर दो, तो इस तरह के शॉर्टकट से आंसर बहुत फास्ट आ जाएगा। आप बेसिक फॉर्मूले से करेंगे तब भी सेम आएगा, पर एग्जाम में आपको टाइम सेव करना होता है, तो उसका ट्रिकी अप्रोच यही है कि ए वन ए टू की कैलकुलेशन में केवल वाई के लास्ट वाले दो करेक्टर के साइन अपोजिट हो गए, तो आप भी बस इसी फाइनल कैलकुलेशन में लास्ट के दो करेक्टर्स के साइन अपोजिट कर देंगे। अब देख लो कैलकुलेशन कितना आ गया, तो टू आ रहा है शायद, ठीक है। तो इसी टाइप के शॉर्टकट से बाकी दो भी कर दो आप, करो जल्दी से, वीडियो पॉज करके आप भी ट्राई करो। अब किसका नंबर निकालेंगे हम, number of B one, order तो सेम है। अब फिर से कंपेयर करो फर्स्ट वाले के रेस्पेक्ट में बी वन में कहां पर चेंज है, सेकंड और लास्ट वाले का साइन चेंज कर दो फर्स्ट वाले के रेस्पेक्ट में, तो सेकंड और लास्ट वाले का साइन चेंज कर दो, ये माइनस का प्लस कर दो, थर्ड वाला सेम रखेंगे और लास्ट वाले अभी प्लस का माइनस कर दो। फर्स्ट वाले के रेस्पेक्ट में थर्ड वाले में क्या डिफरेंस था, ये सेकंड और फोर्थ करेक्टर नेगेटिव है, तो सेकंड को अपोजिट कर दिया और इसको अपोजिट कर दिया। देखो कैलकुलेशन, इस बार जीरो आ गया, प्लस का टेन माइनस का टेन जीरो हो जाएगा, ठीक है। करो जल्दी से लास्ट वाला बी टू, बिल्कुल सेम इसी टाइप से करने होते हैं आपको। नंबर ऑफ बी टू, तो ऑर्डर वन बाई फोर। देखो इसमें क्या है, मिड वाले दो के साइन चेंज कर दो, फर्स्ट वाले के रेस्पेक्ट में मिड वाले दो अपोजिट कर दो, तो ये दो अपोजिट करना है, तो सारे प्लस हो जाएंगे इस बार। तो इस बार इस साइड ट्वेंटी बाई फोर में फाइव आ जाएगा, तो वन टू जीरो फाइव। तो रिडक्शन फॉर्मूला ही बनेगा, reduction formula equal to one times A one plus two times A two plus zero times B one, उसे लिखेंगे नहीं, और plus five times B two, ठीक है, फाइव टाइम्स बी टू। अब देख लो ऑप्शन कौन सा मैच कर रहा है, कैलकुलेशन देख लो, कोई मिस्टेक तो नहीं है, ठीक है। देखो अब कैलकुलेशन सबसे क्या हुआ है, हाँ तो one times A one, two times A two और फाइव टाइम्स बी टू, तो ये आंसर हमारा बी मैच कर रहा है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। आई थिंक कैलकुलेशन समझ पा रहे हो आप। तो इस तरह से हमें क्वेश्चन अप्लाई करना होता है।